नमस्ते फ्रेंड, Deepa Jayaka Kitchen में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मैं बता बनाऊंगी gobhi ke parathe. ट्रायंगल स्टाइल में मैंने ये पराठे बनाया है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड में, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, इसको लंबे लंबे स्लाइस कर लिए हैं। दो से तीन हरी मिर्ची, दो इंच अदरक, सात से आठ गार्लिक, सभी चीज़ों को हम बारीक चॉप चॉप कर लेंगे। आप बारीक चॉप कीजिएगा, नहीं तो पराठे फट सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सारे सामग्री को चॉप कर लिया है। ऐसे ही मैंने एक गोभी को भी करना है। मैंने गोभी को यहाँ पे हल्दी और नमक से तीन मिनट के लिए बॉईल कर लिया है। दोस्तों आप चाहे तो बॉईल भी कर सकते हो या स्किप कर सकते हैं, डायरेक्ट आप चॉप कर सकते हैं या ग्रेटर से आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। जैसे आपको इजी आसानी लगे दोस्तों आप वैसे बारीक कीजिएगा। गोभी को काटना नहीं है, बस कद्दूकस कर सकते हैं या चॉपिंग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसकी तैयारी कर ली है। चलिए इसको हम भून लेते हैं। मैंने कढ़ाई गरम कर लिया है, दो से तीन चम्मच तेल ऐड करा है, हाफ टी स्पून साबुत जीरा, दो तेज़पत्ता, वन पिंच हींग मैंने ऐड करा है दोस्तों। और इसके बाद प्याज जो साथ में हमने चॉपिंग करा था सब इसको हम डाल लेंगे और तेज़ आंच पर हम इनको भूनेंगे। सिर्फ हमें पानी के लिए ही भूनने है, हमें कुकिंग ज़्यादा प्याज को गलाना नहीं है। मैंने हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गोल मिर्च, ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करे हैं दोस्तों। और इसको हम दो मिनट ढाई मिनट भुनने के बाद ऐड करेंगे हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा रेड चिल्ली पाउडर। आप चाहे तो स्पाइसी ज़्यादा पसंद है तो आप यहाँ पर ज़्यादा भी कर सकते हैं। डेढ़ चम्मच छोटा चम्मच से डेढ़ छोटा चम्मच सॉल्ट ऐड करेंगे अपने स्वाद अनुसार। और देख सकते हैं मैंने शुरू से ही फ्लेम जो है वो हाई रखा है, हमें हाई फ्लेम पे ही कुकिंग करनी है। प्याज को थोड़ा सौटे कर लेंगे दो ढाई मिनट तक लगभग, और उसके बाद हम गोभी ऐड करेंगे। गोभी को भी हम फुल फ्लेम पे ही भूनेंगे दोस्तों, दो से तीन मिनट के लिए। ऐड करेंगे वन छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, और आपस में सभी को अच्छे से मिला लेंगे। हमें यहाँ पे ज़्यादा कुकिंग नहीं करना है, जो इसका पानी है वही हमें जलाना है गोभी का, ताकि हमें पराठे बनाते वक्त पराठे जो वो फटे नहीं, इसलिए मैंने इसको भून लिया है, वो भी हाई फ्लेम पे। ऐड करेंगे स्वाद अनुसार धनिया, आप, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे आधा कटोरी से थोड़ा ज़्यादा धनिया लिया था, जो कि बारीक बारीक चॉप कर लिया है, और इसको हम ठंडे कर लेंगे। मैंने यहाँ पे लोई ले लिया है, अपने मन मुताबिक आप छोटे या बड़े ले सकते हैं लोई।
और इसको हम बेल लेंगे। दोस्तों, इससे पहले मैंने आलू के पराठे जो बनाए थे वो सर्कल शेप में बनाए थे और इसको हम ट्रेंगल शेप में बना रहे हैं। आप किसी भी शेप में बना सकते हैं, जैसे दोस्तों आपको इजी और अच्छा लगे। इसको हम मैंने दो से ढाई चम्मच मसाले लिए हैं और इसको हम भर लेंगे अंदर और इसको हम ऊपर से हाफ फोल्ड कर लेंगे दोस्तों और थोड़ा सा हम प्रेस करके दबा लेंगे। और इसके ऊपर भी मैं एक से डेढ़ चम्मच गोभी के मसाले रख लेंगे और इसको हम फैला लेंगे स्पून की हेल्प से और ऊपर से इसको भी हम फोल्ड कर लेंगे दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमें ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, सिर्फ हल्के हल्के हाथ से ही दबाना है और चारों तरफ हम अच्छे से फैला लेंगे। हाथ हाथ के फिंगर से हमें फैलाना है, फैलाकर थोड़े बड़े कर लेंगे साइज़ में। फिर उसके बाद हम हल्के हाथ से बेलन को, बेलन के हेल्प से पराठे को बेलेंगे। पहले आप उंगलियों के फिंगर से ही दबाने की कोशिश कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा फैलाने की, ताकि पराठे जो है वो फटे नहीं। मैंने यहाँ पे तवे को गरम कर लिया है, फ्लेम चालू कर लिया है। तब तक तवा जो है हमारा गरम हो जाएगा और इसको हम हल्के हाथ से बेलेंगे दोस्तों, नहीं तो पराठे जो है वो फटेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने तवा जो गरम कर लिया और इस पे ऐड कर दिया, डाल दिया है पराठे। आप चाहें तो तवे में हाफ टी स्पून घी या ऑयल लगा सकते हैं। इस तरह करने से दोस्तों पराठे जो है वो चिपकते नहीं हैं। और इसको एक मिनट के लिए, एक मिनट से एक मिनट के बाद हम पलट देंगे दूसरे साइड। दूसरे साइड भी हम डेढ़ से दो मिनट सेकेंगे दोस्तों। लगभग पराठे सेकने में हमें तीन मिनट लग जाते हैं, थोड़े से कुछ सेकंड आगे पीछे हो जाते हैं, लेकिन हमें मीडियम फ्लेम से फ्लेम पे ही पराठे सेकने हैं। हाई करेंगे तो पराठे जो है वो जले जा जल जाएंगे और कच्चे रहने की संभावना रहती है। तो आप लो टू मीडियम पे ही पराठे को सेकिएगा। अगर आप लंच के लिए पराठे बनाते हैं तो कोशिश कीजिएगा कि सिर्फ आप मीडियम पे ही पराठे को सेकें। इस तरह पराठे जो है वो काफ़ी सॉफ्ट रहते हैं। आप इस पर ऑयल अपने मनपसंद या घी किसी से भी आप कर सकते हैं दोस्तों। पराठे का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और इसको आप पलटे के सहायते से पलटिएगा ताकि चारों तरफ आप इसको दबा सकते हैं। और इस तरह दबाने से क्या होगा दोस्तों, ये पराठे साइड से जो है वो कच्चे नहीं रहते हैं और अच्छे से सिक जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने दोनों साइड से पलट कर सेक लिए पराठे को और ऊपर से घी लगा लिया है। और इसको हम सर्व कर लेते हैं दोस्तों। चटनी और दही के साथ या अचार के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद है पराठे। वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को आप जा लाइक कीजिएगा दोस्तों।
और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे पराठे को तोड़कर आपको दिखाया है दोस्तों, इसमें कितना ज़्यादा स्टफिंग भरा हुआ है। आप स्टफिंग दोस्तों अपने हिसाब से कम या इससे भी ज़्यादा आप भर सकते हैं। ओके फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye friends, thanks for.